नमस्कार दोस्तों, डिकोडिंग बजट 2021 सीरीज में अब हम एक और प्रोविजन की बात करेंगे जो बजट 2021 के अंदर प्रपोज किया गया है। और यह जो प्रोविजन है यह बेसिकली इनपुट टैक्स क्रेडिट से जुड़ा हुआ है। जी हाँ, आप सब जानते हैं जीएसटी लॉ के तहत एक रेगुलर टैक्सेबल पर्सन जो कि सप्लाई रिसीव करता है उस पर जो भी टैक्स वह पे करता है उसका वो इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम करता है। तो इसी के रिगार्डिंग यहाँ पर यह जो प्रोविजन है वो बेसिकली section 16 में अमेंडमेंट की बात करता है। तो section 16 के अंदर हमने बेसिकली देखा था कि इनपुट टैक्स क्रेडिट लेने के लिए आपको चार कंडीशंस फुलफिल करनी होती है। उसी के अंदर एक और कंडीशन यहाँ पर इंसर्ट की गई है। जी हाँ, तो यहाँ पर section 16 के अंदर अमेंडमेंट प्रपोज की गई है और जैसे ही यह बिल पास होगा, एक्ट बनेगा, तो इस अमेंडमेंट को भी एप्लीकेबल कर दिया जाएगा। कब से एप्लीकेबल होगी? जब से इसको ऑफिशियली गैजेट के अंदर नोटिफाई किया जाएगा और उसमें जो भी डेट नोटिफाई की जाएगी उस डेट से यह अमेंडमेंट एप्लीकेबल होगी। अब बात करते हैं कि अमेंडमेंट क्या की गई है। तो बेसिकली अभी तक हम देखते थे section 16, section 16 के अंदर जो चार कंडीशंस आपको पूरी करनी होती थी उसमें पहली कंडीशन थी कि आपके पास टैक्स invoice या फिर debit note जो कि सप्लायर के द्वारा इशू किया गया है वो ओरिजिनल होना चाहिए। दूसरा, आपने जो गुड्स या सर्विसेज या फिर दोनों जो भी सप्लाई जो वो रिसीव की जा चुकी होनी चाहिए। तीसरा, जो टैक्स है उस सप्लाई पर वो टैक्स जो है सप्लायर के द्वारा एक्चुअली पे किया जा चुका हो। और चौथी कंडीशन थी कि सेक्शन 39 के तहत जो रिटर्न है वो फाइल की जा चुकी हो। तो ये चार कंडीशन जब आप पूरी करते हैं तो section 16 के अकॉर्डिंग आप जो है इनपुट टैक्स क्रेडिट के लिए एलिजिबल होते हैं। उसके अलावा अभी तक हम लोग क्या देखते थे कि जीएसटीआर 2A और 2B के बेसिस पर हम जो है इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम करते थे। तो उसमें एक थोड़ी सी टेक्निकली अड़चन थी। वो अड़चन ये थी कि रूल 36 सब रूल 4 जो ये कहता था कि जितनी भी सप्लाई जो कि जीएसटीआर 1 के अंदर सप्लायर के द्वारा नोटिफाई की गई है उन्हीं का इनपुट टैक्स क्रेडिट आप ले पाएंगे और जो सप्लाई आपके जीएसटीआर 2A में रिफ्लेक्ट नहीं होती है उसके रिगार्डिंग आपको जो है आज की डेट में 5% का आईटीसी जो है अलाउड किया जाता है।
तो उसमें प्रॉब्लम ये थी कि ये जो रूल 36 सब रूल 4 की जो कंडीशन लगाई गई थी, ये बेसिकली ये कंडीशन रूल्स के अकॉर्डिंग लगाई गई थी, इन GST Act के अंदर ऐसी कोई कंडीशन रखी ही नहीं गई थी। तो यहाँ पर एक लीगली चैलेंजेबल सिचुएशन थी कि section 16 के अंडर ऐसी कोई कंडीशन ना होने की वजह से बहुत सारे लोग जो है जीएसटीआर 2A और 2B को फॉलो ही नहीं करते थे, क्योंकि 2A और 2B का कॉन्सेप्ट जो है वो रूल्स के अंदर नोटिफाई किया गया, जबकि एक्ट के अंदर उसको, उसकी कोई भी वैलिडिटी नहीं थी। तो उसी को देखते हुए यहाँ पर एक क्लोज इंसर्ट किया गया, clause double A after clause A. तो क्लोज ए के बाद एक और clause, clause double A insert किया गया और जिसमें कहा गया द डिटेल्स ऑफ invoice और debit note referred to in clause A. तो क्लोज ए में कौन से invoice और debit note की बात की गई थी? टैक्स invoice और debit note जो कि सप्लायर के द्वारा इशू किया गया है, has been furnished by the supplier in the statement of outward supplies and such details have been communicated to the recipient of such invoice or debit note in the manner specified under section 37. तो that means अब आपको इनपुट जब मिलेगा जब section 37 के तहत जो है सप्लायर के द्वारा वो invoice या debit note जो है उसकी डिटेल्स फर्निश की जाएँगी और रेसिपिएंट को कम्युनिकेट की जाएँगी। तो that means first of all GSTR furnish होना जरूरी है, सिर्फ अपलोड करने से आपको जो है अब INPUT TAX CREDIT नहीं मिलेगा। एंड सेकेंडली जो है वो कम्युनिकेट की जानी चाहिए रेसिपिएंट को एज पर section 37। तो that means अब जो है एक्ट के अंदर वो पावर इंसर्ट कर दी गई जिसके जरिए अब जो है जीएसटीआर 2A और 2B का यूज कर जो है रूल 36 को जो है और भी स्ट्रॉन्ग कर दिया गया है। तो ये मेजर बदलाव जो है INPUT TAX CREDIT के रिगार्डिंग किया गया, जहाँ पर काफी सारे लोग यह स्टैंड लेकर चलते थे कि एक्ट के अंदर ऐसी कोई भी कंडीशन नहीं है जो जीएसटीआर 2A और 2B के अकॉर्डिंग INPUT TAX CREDIT लेने के लिए जो है बाध्य करे। तो ऐसे में अब इस पावर को इंसर्ट कर दिया गया है जिसके जरिए क्लोज डबल ए में कहा गया कि अब जो है सप्लायर जब अपनी invoice और debit note की डिटेल्स को फर्निश करेगा तब जो है INPUT TAX CREDIT मिलेगा अंडर section 16। तो यहाँ पर वो फर्निश करेगा, सिर्फ अपलोड करने से आपको INPUT TAX CREDIT नहीं मिलेगा, और सेकेंडली कम्युनिकेट करेगा टू द रेसिपिएंट जो कि आपका 2A और 2B के जरिए जो है कम्युनिकेट होगा।
तो ये बड़ा बदलाव किया गया है GST input टैक्स के रिगार्डिंग। तो section 16 की जो अभी तक आप चार कंडीशन देखते थे उसमें अब एक और कंडीशन जोड़ दी गई है और अब आपको पांच कंडीशंस फॉलो करनी होगी। हालांकि ये जो अमेंडमेंट है अभी नोटिफाई नहीं की गई है, फाइनेंस एक्ट बनने के बाद इसको नोटिफाई किया जाएगा, आफ्टर that यह एप्लीकेबल होगी। तो I hope मेरी यह वीडियो आपके लिए यूजफुल होगी। हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन करना मत भूलिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को, फेसबुक पेज को लाइक कर दीजिए, ट्विटर को फॉलो कर लीजिए। तो इसी के साथ फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।